Hello friends, welcome to our channel MNP knowledge school. LIC का नया प्लान आने वाला है जिसका नाम है धन वर्षा। 17 अक्टूबर 2022 से ये प्लान शुरू होने जा रहा है। इस प्लान का नंबर है 866 और ये प्लान एक क्लोज एंडेड प्लान है, जिसका मतलब ये है कि ये प्लान 31 मार्च 2023 को बंद हो जाएगा। यानी कि ये प्लान 17 अक्टूबर 2022 से लेकर 31 मार्च 2023 तक ही उपलब्ध है। आज के वीडियो में हम आपको इस प्लान धन वर्षा के बारे में पूरी जानकारी देने जा रहे हैं, जिससे आपको ये प्लान अच्छे से समझ में आ जाए। साथ ही साथ कुछ एग्जाम्पल के साथ भी इस प्लान को हम आगे समझेंगे, इसलिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। वीडियो थोड़ा सा बड़ा होगा, लेकिन वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा। तो आइए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन के बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। LIC की धन वर्षा प्लान एक सिंगल प्रीमियम प्लान है, यानी कि इस प्लान में आपको प्रीमियम एक बार में ही जमा करना होगा। इस प्लान में आपको सेविंग भी मिलती है, साथ ही साथ आपको रिस्क कवर भी मिलता है। इस प्लान की एक सबसे बड़ी खास बात यह है कि इसका गारंटीड एडिशन यानी इस प्लान पर मिलने वाला बोनस वो पहले से ही डिक्लेयर है। जो भी व्यक्ति ये पॉलिसी लेता है उसके पास दो ऑप्शन होंगे sum assured on death choose करने का, option one and option two. Option one पे आप टेबुलर प्रीमियम का सवा गुना रिस्क कवर चूज कर सकते हैं बेसिक सम एश्योर्ड का। वहीं ऑप्शन टू पे आप टेबुलर प्रीमियम का दस गुना रिस्क कवर चूज कर सकते हैं बेसिक सम एश्योर्ड का। अब आइए सबसे पहले इस प्लान की एलिजिबिलिटी कंडीशन को देख लेते हैं। इस प्लान में दो टर्म 10 साल और 15 साल अवेलेबल है। अगर एज की बात करें तो अगर कोई व्यक्ति 15 साल का टर्म लेता है तो उसके लिए मिनिमम एंट्री एज 3 साल की है और अगर कोई 10 साल का पॉलिसी टर्म लेता है तो उसके लिए जो मिनिमम एंट्री एज है वो 8 साल है। वहीं अगर मैक्सिमम एंट्री एज की बात करें तो ऑप्शन वन में यानी जिसमें आप सवा गुना रिस्क कवर मिलता है उसमें जो मैक्सिमम एंट्री एज है वो 60 साल है और ऑप्शन टू में दो मैक्सिमम एंट्री एज है। अगर आपने 10 साल का टर्म लिया है तो 40 साल की मैक्सिमम एंट्री एज है और अगर आपने टर्म 15 साल का लिया है तो मैक्सिमम एंट्री एज इसमें 35 साल है। ध्यान रहे ऑप्शन टू का मतलब 10 गुना का रिस्क कवर।
अगर मिनिमम एंट्री एज की बात करें तो 18 साल कंप्लीट होना चाहिए पॉलिसी होल्डर का पॉलिसी के मैच्योरिटी पर। और अगर मैक्सिमम मैच्योरिटी एज की बात करें तो ऑप्शन वन में जो मैक्सिमम मैच्योरिटी आगे होता है वो 75 इयर्स है और ऑप्शन टू में जो मैक्सिमम मैच्योरिटी एज होगा वो 50 इयर्स का होगा। इस प्लान में प्रीमियम जमा करने के लिए सिंगल प्रीमियम मोड उपलब्ध है, यानी कि आपको एक बार में ही पैसा जमा करना होगा। और अगर बात करें मिनिमम बेसिक सम एश्योर्ड की तो वो एक लाख पच्चीस हज़ार का मिनिमम बेसिक सम एश्योर्ड होगा और आगे की पॉलिसी आप पाँच हज़ार के मल्टीपल्स पर ले सकते हैं। मैक्सिमम सम एश्योर्ड की बात करें तो उसकी कोई लिमिट नहीं है। अब आइए इस प्लान में मिलने वाले बेनिफिट्स की बात करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं डेथ बेनिफिट की। अगर टर्म के अंदर पॉलिसी होल्डर की डेथ हो जाती है तो उसके नॉमिनी को सम एश्योर्ड ऑन डेथ के साथ साथ गारंटीड एडिशन भी मिलेगा। गारंटीड एडिशन के बारे में हम आगे वीडियो में डिटेल में समझेंगे। सम एश्योर्ड ऑन डेथ के बारे में वीडियो के शुरुआत में आपको बताया गया था कि दो ऑप्शंस होते हैं, ऑप्शन वन एंड ऑप्शन टू। अगर मैच्योरिटी बेनिफिट की बात करें तो मैच्योरिटी पर बेसिक सम एश्योर्ड और उसके साथ साथ गारंटीड एडिशन जो हर साल पॉलिसी में जुड़ेगा उसका पेमेंट होगा। इसका मतलब मैच्योरिटी पर basic sum assured plus guaranteed addition का पेमेंट होगा। अब आते हैं इस वीडियो के सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट पर, वो है गारंटीड एडिशन। गारंटीड एडिशन पहले से ही डिक्लेयर है। आइए एक चार्ट के माध्यम से ये जानते हैं कि किस ऑप्शन में किस पॉलिसी टर्म पर कितने बेसिक सम एश्योर्ड पर कितना गारंटीड एडिशन मिलेगा। अगर बेसिक सम एश्योर्ड 1,25,000 से लेकर 2,45,000 के बीच में है तो ऑप्शन वन में 10 ईयर के पॉलिसी टर्म में सिक्सटी रुपीज़ पर थाउजेंड का गारंटीड एडिशन मिलेगा। 15 इयर्स के पॉलिसी टर्म में सिक्सटी फाइव रुपीज़ पर थाउजेंड का गारंटीड एडिशन मिलेगा। और ऑप्शन टू में 10 ईयर के टर्म पे ट्वेंटी फाइव रुपीज़ पर थाउजेंड का गारंटीड एडिशन मिलेगा और 15 इयर्स के पॉलिसी टर्म में थर्टी रुपीज़ पर थाउजेंड का गारंटीड एडिशन पहले से डिक्लेयर है।
अगर basic sum assured two lakh fifty thousand से लेकर सिक्स लाख नाइन्टी फाइव थाउजेंड के बीच में है तो ऑप्शन वन में पॉलिसी टर्म टेन ईयर के लिए sixty five rupees per thousand, fifteen year के लिए पॉलिसी टर्म के लिए सेवेंटी रुपीज़ पर थाउजेंड और ऑप्शन टू में टेन ईयर के पॉलिसी टर्म के लिए थर्टी रुपीज़ पर थाउजेंड और फिफ्टीन ईयर के पॉलिसी टर्म के लिए थर्टी फाइव रुपीज़ पर थाउजेंड का गारंटीड एडिशन डिक्लेयर है। अगर बेसिक सम एश्योर्ड सेवन लाख या उससे ज़्यादा हुआ, उस केस में ऑप्शन वन में दस साल के पॉलिसी टर्म में seventy rupees per thousand, fifteen year के पॉलिसी टर्म में सेवेंटी फाइव रुपीज़ पर थाउजेंड और ऑप्शन टू में टेन ईयर के पॉलिसी टर्म में थर्टी फाइव रुपीज़ पर थाउजेंड और फिफ्टीन ईयर के पॉलिसी टर्म में फोर्टी रुपीज़ पर थाउजेंड का गारंटीड एडिशन डिक्लेयर है। ये तो था गारंटीड एडिशंस के रेट। आगे कुछ एग्जाम्पल में हम ये भी जानेंगे कि गारंटीड एडिशन किस प्रकार से आपकी पॉलिसी में ऐड होगा। इस प्लान में ऑप्शनल राइडर भी उपलब्ध है, जैसे accidental death and disability benefit rider और न्यू टर्म एश्योरेंस राइडर। इस पॉलिसी में भी सरेंडर और लोन की फैसिलिटी अवेलेबल है। सरेंडर आप पॉलिसी लेने के बाद कभी भी कर सकते हैं, वहीं लोन लेने के लिए पॉलिसी होल्डर को कम से कम तीन महीने का इंतज़ार करना होगा, यानी पॉलिसी लेने के तीन महीने के बाद कभी भी पॉलिसी होल्डर लोन ले सकता है। तो अब तक आपने जाना LIC के नए प्लान धन वर्षा के बारे में पूरी जानकारी। अब आइए कुछ एग्जाम्पल के साथ इस प्लान को समझते हैं। आइए सबसे पहले एक 30 साल के व्यक्ति का एग्जाम्पल लेते हैं जो ये प्लान धन वर्षा 15 साल के टर्म के लिए लेता है और वो ऑप्शन वन को चूज़ करता है। जो बेसिक सम एश्योर्ड है वो 10 लाख रुपए है। उसके लिए उसको अगर जीएसटी छोड़कर बात करें तो करीब eight lakh eighty six thousand seven hundred fifty rupees जमा करना होगा। जैसे कि इस चार्ट में आप देख पा रहे हैं, जो गारंटीड एडिशन है वो हर साल जुड़ेगा। जो टेबल आप देख पा रहे हैं जिसमें बेसिक सम एश्योर्ड सात लाख से ज़्यादा है और पॉलिसी टर्म पंद्रह साल है और आपने ऑप्शन वन लिया है, तो उस केस में सेवेंटी फाइव रुपीज़ पर थाउजेंड के हिसाब से गारंटीड एडिशन ऐड होगा, यानी कि ten lakh basic sum assured पर सेवेंटी फाइव रुपीज़ पर थाउजेंड के हिसाब से जो गारंटीड एडिशन हर साल आएगा वो होगा सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़।
यानी कि अगले पंद्रह साल में अगर हर साल सेवेंटी फाइव थाउजेंड गारंटीड एडिशन जुड़ा तो अंत में पंद्रह साल के बाद eleven lakh twenty five thousand guaranteed addition जुड़ जाएगा। और बेसिक सम एश्योर्ड टेन लाख रुपीज़ का है, यानी कि पंद्रह साल की मैच्योरिटी पर जो अमाउंट पॉलिसी होल्डर को मिलेगा वो होगा twenty one lakh twenty five thousand rupees, वो भी गारंटीड। और इस चार्ट के आखिरी कॉलम में आपको सवा गुना टाइम्स जो रिस्क कवर देख रहे हैं वो भी कैसे हर साल बढ़ता रहेगा वो भी आप यहाँ पे इस टेबल पर देख सकते हैं। तो ये था पंद्रह साल के टर्म का एग्जाम्पल। अगले वीडियो में आपके लिए कुछ और एग्जाम्पल लाएंगे जिसमें आपको ये प्लान और ज़्यादा क्लियर हो जाए। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो रहा था इसलिए हमें यहाँ पे रोकना पड़ा है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, नोटिफिकेशन के बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you, have a nice day and keep smiling.